आज हम खड़े हैं रायपूर के एक ऐसे लोकेशन में जिसे एसिया का सबसे बड़ा आवासी परिसर के नाम से जाना जाता है जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ रायपूर शाहर के कमल विहार करियोजना के बारे में जहां से मैं आपको एक ऐसे नए प्रोजेक्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि आपके अपने बजट पे है और बहुत ही धर्वे सुन्दरता का एक प्रतीक है तो दोस्तों ज्यादा धेर ना करते हुए हम अपने नए प्रोजेक्ट के बारे में जानने के लिए चलते हैं और वहां समझते हैं कि इस प्रोजेक्ट में आपके लिए ऐसा क्या है इसे आपको खरीदना चाहिए तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं अपने साइट के जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि कमल वियार से बहुत ही नजदिक साइट है और मैं आपको बताना चाहरा हूँ कि मैं अभी खड़ा हूँ रैपूर शहर के पुराना धमतरी रोड के पास में यह हाईवे से लगा हुआ प्रोजेक्ट है सेज बहार के एरिया में ये सबसे बहतरीन प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट की खाशियत ये है कि ये प्रोजेक्ट हमारे आराध्या भगवान स्री कृष्ण जी के नगरी के थीम पे बना हुआ प्रोजेक्ट है जो theme है वो पूरा भगाण स्रीकृष्णजी के पूरे जीवन सहली से ले करके बनाया गया है क्योंकि आज हमको परान के इसाब से भगवाल स्रीकृष्णजी को हम आरत्य मानते हैं और उनको हम कूझा अर्चना करते हैं और कहीं न कहीं जा करके हमको उनसे बहुत ज्यादा prosperity मिलती है तो मैं आपको उस project के बारे में बता रहा हूँ जिस project का नाम है श्याम city ये project जो है श्याम city नाम है आप समझ गए कि मैं किस चीज के बारे में बात कर रहा हूँ और श्याम चिपी से आपको क्या क्या मिलने वाला है यह प्रोजेक्ट जैसा कि मैंने बतावा आपको कि में हाइवे की उपर यह प्रोजेक्ट है जो कि पुराने धम्तरी रोड पर है आप देख सकते हैं कि काफी बड़ा फ्रेंट है और सामने यहां पर काफी अच्छा की बात करों तो आभी बाहर के रोड पर इखड़ा हुआ हूँ और इस लोकेशन से अगर देखा जाया तो सारे के सारे जितने भी जरुवत के साधन होते हैं वह बहुत ही नजदिक है अगर मैं बात करो आप लोगों को कि यहां से अगर मार्केट और बाकी चीज़े जरुवत की सारी साधाने जरुवत के सारे सामान बिलकुल आसानी से मिल सकते जो कि एकड़म वाकिंग डिस्टेंस पे हैं और अगर बात करों दो मैं तो यह एरिया जो है एडुकेशनल हप के नाम से जाना जाता है तो कि सेज बहार में इतने सारे स्कूल्स और कॉलेजेस अगर देखा जाए तो ठीक बाजी में हुआ से सिर्फ आदे किलमेटर के डिस्टेंस में जी इसी इंजिनिरिंग कॉलेज है उतके साथ साथ इसके बॉंडरियों से लगा हुए जो एक स्कूल है जो ग्वें का स्कूल है और भी देखा जाए तो इस प्रोजेक्ट के सोले से इसकूल और कृष्णा पब्लिक स्कूल जैसे एजुकेशनल इंस्टिटूट यहां पास में है और अगर बात करो हेल्थ के में या किसी भी प्रकार की इमेर्जेंसी के लिए तो यहां से महज 300 मेटर की दूरी पर ही दानी केर मैटी स्पेसिलिटी होस्पिटल है जहां पर 24 जन्ता आपको चिकिच्चा का साधन मिलता है और उसके साथ साथ अगर और भी बड़े होस्पिटल की बात करूं तो यहां से लगबग 3 किलमेटर के डिस्टेंस में कमल विहार में वीवा होस्पिटल है और साथ ही उसके आगे अगर देखेंगे तो रान कृष्टा वियर हो होस्पिटल ऐसे बहुत सारे आपको चिकिच्चा के साधन मिलेंगे क्योंकि किसी भी दोस्तों ऐसा है कि मानोसरीर और मानोसरीर को किसी प्रकार की ऐसी अवस्था का सामना करना पड़ सकता है जिसके लिए हमको हमेशा प्रिपेर होना चाहिए और हमारा घर भी ऐसे जगह इस्तित हो यहां पर इन सब की दूरी बहुत ही पास हो और साथ ही एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने के लिए यहां पर आपको इंटर इस्टेक बश टर्मिनल जो कि अभी नया नया राइपू में सुरू हुआ है और कहा जाता है कि भारत में भोपाल के बाद सब से दूसरा बड़ा इंटर इस्टेक बश टर्मिनल है जो कि यहां से सिर्फ और सिर्फ आठ किलिमेटर की डिस्टेंस में पड़ता है और जो भाटा गाव में इस्तित है उसके साथ साथ अगर देखा जाए दोस्ते यहां पर राइपूर का जो रेलवे स्टेसान है वो भी अगर दस से बारा मिनेट की दूरी में आप तैय कर सकते हैं उसके साथ अगर आपको प्लाइट की सुदा चाहिए और एक राजे से दूसरे राजे में जाना है तो यहां से मुश्किल से बीस मिनेट के सफर के साथ में आप इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्वामी विएकन आइ पहुंच सकते हैं जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा जरू है कि यहां से कहीं भी सफर करने के लिए आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा पुराना दमतरी वोट सेजबार की और खास बात है कि यह एरिया आपको बारो महिना ग्रेंगरी से लदा हुए मिलता है यहां दोस और मैं ख़डा हूं देख शाम सिटी को दोन गेट के सामने तो आप इसके अंदाजा लगा सकते हैं कि इस लोकेशन में रहने से आपको कितना आनन्द आने वाला है और आपको पानी की समस्या नहीं होने वाली है अब आती है दोस्तों बारी प्रोजेक्ट के पूरे डिटे है और साथ ही आप देखेंगे यहां पर आपके सुरक्षा के लिए बना हुआ है सिक्यूरिटी गार्ड के लिए रूम जो कि आपको च्वबीस गेंटे अपने धिग्राणी में रहे रखेगा और किसी भी असामाजिक तत्व को अंदर आने से रोकने के लिए बनाया गया है दोस्तों जैसे जैसे रहसधानी अपने रूप को लिता जा रहा है कई सारी परिशानिया भी बढ़ती जा रही है इसलिए आपके और आपके परिवार को सुरक्षा देने की जिन्मेदारी है वो हमारी खुत्ती है हमारे बिल्डरों की है और इसके कारण से यहां पर अच्छन का काम शुरू है यह प्रोजेक्ट नाव पहले ही शुरू हुआ है और आप अंदर मेरे साथ चलेंगे काफे कुछ इस प्रोजेक्ट में बन करके तयार हो गया है तो हम आ चुके हैं हमारे भवे प्रोजेक्ट श्याम सिटी के अंदर ज्या दोस्तों मैं अभी प्रोजेक्ट के कारण से थोड़ा आपको लग रहा होगा कि यहां पर कीचर है और इस चौड़ाई रोट के साथ साथ देखेंगे दोस्तों इस प्रोजेक्ट के अंदर का यह बांडरी वाल जो की पूरे चारों तरप से कवट रहा जा यह अभी पूरी तरीके से कम्प्ली की बात बहुत दूर की है तो अभी हुँ मैं प्रोजेक्ट के अंध्रेंस में ही सबसे भव्य खूपसूर्ती सबसे सामने जिसका नाम है आनंध वन आप देख सकते हो मैं एंट्रेंस के ठीक सामने में खळा हूं मेरे पीषे अंदर्णेर्स है और मैं हूँ आनंद वन के अंदर दोस्तो भगवान स्री कृष्ण जी का अगर जीवन देखा जाए तो उनका जीवन पूरी तडिके से आनंद मैं तडिके से गुज़रा है आप देखे कभी नहीं देखे होंगे आप भगवान स्री कृष्ण को कि वो उदास रहे है या वो किसी प्रकार से क्रितिया बनाया गया है यहा रहनी वाले जो लोग है आनंदित रहे और उनके जीवन में हमेशा खुशाले रहे और साथ ही महिलाओ बढ़ों के लिए जूला जूले के लिए यहाँ पर रियास्तर किया और यहां पर पत्वार ना न बने इसलिए इसको बहुत अच्छा तरीके से मेंटेन कर रहे हैं यह प्रोजेक्ट में एक अच्छी तरीके से USP है दोस्तों अभी देखे सावन के महिने में हमारा सूटिंग चाहरा है और बरसात भी हो रही है तो बरसात का आनंद लेते लेते म मैं आप लोगों को आपके लिए वीडियो तयार कर रहा हूं दोस्तों आननवन के बाद हम जैसे ही आगे बढ़ते हैं सामने ही दिखता है काम देनों स्क्वेर आप जैसे जानते हैं कि भगवान श्रीक कृष्ण जी के सबसे प्रिय गया महिया होती थी और भगवान सबसे क्या दा उनके साथ ही अपना समय अतीत करते थे दोस्तों हमारे और भच्छे और गाय ऐसा दिख जाएं तो उनका दिन सुब होता है तो ऐसे ही कहीं न कहीं हमारे डोलपर में सोचा और आपके घर से बाहर निकलने के बाद आप इस मूर्ती को देखें और आपका दिन अच्छा जाए इसके में इसका निर्मान किया गया है क्योंकि आप देख सकते हैं कि कितना सुन्दर और कितना प्यारा प्रतीत हो रहा है और साथ ही दोस्तों इसी के पास में मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि प्रोजेक्ट का जो डवलप्मेंट च मैं इसे आपको की समय समय पर आपके घर में बादर चाहीं को निदान दिया सकता और आपको हमेशा पानी की एक प्रकार से महफूष्दा मिलेगी पानिट के टनकी के साथ ही आप बाजू में एक बड़ा सा स्पेस देख रहे हैं इस स्पेस में बनने वाला है भगवान सी कृष्ण और राधा जी का मंदीर और यहाँ पर बनेगा एक लोटस कुंज मतलब कमल का कुंज बनने वाला है कुंड बनने वाला है जहाँ पर बहुत सुन्दर्ता के पास जो है रास उद्यान आप देख सकते हैं कि राधा जी और श्रीक्रिश्न जी जो एक दूसरे के साथ में रास लीला जो रचाते हैं वैसे ही तर्श पर इस मैदान को बनाया जा रहा है इस ग्राउंड को बनाया जा रहा है कि किसी भी प्रकार का जो जो बहुत सारी सुधाय है उसमें आपको इंडियर गेम्स मिलेगा और वी उसके अलावा जो है जीन और जो भी आज के देख समय में जो आधुनिक्ता के लिए जो चाहिए होती है जो आज रोजबरा में हमको देखने को मिल रहा है वो सारी तरीके से चीज़े यहां पर लगबग डेर एकर से बड़ा है और यह क्लब हाउस भी है रास उध्यान भी है तो यह सारी सुधाय आपको इस प्रोजेक्ट के अंदर मिलता है इसके अलावा भी इस प्रोजेक्ट के अंदर में मैत्री उध्यान, निधीवन और बच्चों के खेलने के लिए भी बहुत सा अधि सुधाय दिया जा रहा है अगर मैं ब़ाद करूं दोस्तों इस प्रोजेक्ट का डेorलपमेंट का तो आप देख सकते हैं कि प्रोजेक्ट में अभी भी बहुत सारे कारीगर लगे हुए है, काम कर रहे है और development काफी तेजगती से चाव रहा है अभी इस project को शुरवात हुए मार्च 6 माइना हुआ है और इसमें काफी सारा development दिख चुगा है और इस project का लगबग completion का जा time बताओ कि इस project के अंदर में आकर क्या परह सकते है तो सिर्फ और सिर्फ दो साल के अंदर ये project पूरी तरीके से तयार हो जाएगा जहां जिस श्याम सिटी में आप आसानी से आकर रह सकते है देखें मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ यहाँ पर drainage और sewerage का काम चाड़ रहा है जो की पूरी तरीके से underground है इस project में electrification भी underground है और water supply का जो point है वो भी पूरी तरीके से underground है तो अब जो societies बन रही है और कुछ builders ऐसे हैं जो की अपने ग्राहकों का विसेज ध्यान रख रहे हैं और नए तरीके से आधुनिक्ता को लेकर के जो बनाया जा रहा है वो उस तरीके से निर्मान का रही है यहां पूरी तरीके से चल रही है मैं आपको इसके साथ साथ दिखाऊँगा की इस project से लग करके जो मैंने आपको बताया था कि जीडी गोयन का इसकूल के पास में हम ख़़े है और यह आपको दिख रहा है दोस्तों यह साब में ही बिल्डिंग दिख रहा है यह है जीडी गोयन का इसकूल जो की हमारे project के boundary wall से लग करके है मतलब अगर आपके घर का बच्चा अगर इसकूल जाना चाहे तो यहां से walking distance में ही इसकूल जा सकता है और दूसरी चीज अगर बताओ मैं आपको यह project साहर के एक सुनेवस्ति जगे पर है जहां पर already लोग रहते है यह मेरे पीछे आप देख रहे होंगे यह पीछे देख रहे हैं यहां पर housing board society है 36 गर देह निर्मान मंडल का यहां पर लगबग 1700 मकान बन चुका है जो की काफी समय होगा है और यहां पर लगबग लगबग देखा जाए तो 90% occupancy है 90% लोग रहते है तो इस location में इस society में आपको property खरीदने से काफी सारी benefit है क्यों दोस्तों यह भव प्रोजेक्ट 28 एकर का है जहां पर 456 plots available है और अगर plot की size की बात करूं तो 1000 square feet से लिए करके 2000 square feet तक के size का plot यहां पर available है और इसके साथ साथ अगर इस project में plot करीते हैं तो आपको bank से finance के भी सूरा मिलती है एक अच्छी बात बताओ दोस्तों कि यह project मुझक परस्नली इतना जाबा पसंद है कि मैंने खुज के लिए अपने में दो plot इसने investment करके रखा है तो अगर आपको यह property सच में पसंद आया है तो आप भी इस project को एक बार जरूर विजीट कीजे और नीचे दिये हुए screen के number जो आ रहे है उस पर whatsapp कर दिजे yt space आपका नाम space s y c और गेव दिजे नीचे आ रहे है number पर मेरी team आपको बहुत ही जल्ड संपर करेगी दोस्तों बिल्कुल सोचने और समझने में अपना समय खराब न करें ऐसा project आपको दोबारा बार बार नहीं मिलेगा क्योंकि यह project under construction project है आप भी समझदार है under construction project में निवेस्ट करने से आ क्योंकि का जाता है कि real estate में निवेस्ट करने से पहले सोचना नहीं चाहिए निवेस्ट करें और सोचे अगर आपको यह video और यह project पसंद आया होगा तो मेरे youtube channel my budget my homes को subscribe कर दीजे ज्यादा से ज्यादा share कर दीजे और हाँ like भी कर दीजे तो thank you so much दोस्तों आज के इस video को बहुत बहुत धन्यवाद आपका अपना real estate एक्स